सारी दुनिया को छोड़ के मैंने चाहा है एक तुम्हें, मैंने जिंदगी से मांगा है तो सिर्फ मांगा है एक तुम्हें। अब इसी चाह में, अब इसी राह में, जिंदगी भर मेरे तुम हो ना। हे सोना, हे सोना, सोना, हे सोना।
Hey beauties, welcome back with the another video. So आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ ये एक सिंपल सा raksha Bandhan makeup लुक। तो अगर आप जानना चाहते हो कि ये लुक मैंने कैसे अचीव किया है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो में सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ प्राइमर। प्राइमर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एन वाई बे का प्राइमर। आप देख सकते हो मैं अपने ट्यूब की हेल्प से ही अपने फेस पे अप्लाई करके उसको प्रेस करके अपने पूरी स्किन में एब्जॉर्ब करा रही हूँ। ओके, सो प्राइमर लगाने के बाद आपको दो मिनट तक वेट करना होता है। देन आपको फाउंडेशन देन आपको फाउंडेशन अप्लाई करना होता है। तो यहाँ पे मैं फाउंडेशन स्किप कर रही हूँ क्योंकि क्योंकि फाउंडेशन से यहाँ बहुत ज़्यादा हैवी बेस हो जाता है और मेरे को नेचुरल सा, नेचुरल नहीं मतलब लाइट सा बेस चाहिए था। तो यहाँ पे मैं कंसीलर, ओनली कंसीलर से ये मेकअप लुक कंप्लीट कर रही हूँ। कैसे इस लुक को मैंने कंप्लीट किया है। कंसीलर के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ Maybelline Fit Me का कंसीलर। आपको अफोर्डेबल में ये बहुत ही अच्छा कंसीलर मिल जाएगा, तो आप इसके साथ जा सकते हो। और नोज़ पे और माउथ के अराउंड जहाँ पे मेरे को थोड़ी पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम है वहाँ वहाँ मैं वहाँ पे अप्लाई कर ली। देन एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। अगर आपको हैवी बेस पसंद है तो आप यहाँ पे फाउंडेशन भी अप्लाई कर सकते हो। मैंने इस लुक को एकदम नेचुरल, नेचुरल नहीं, मैंने इस लुक को एकदम सिंपल सा लाइट बेस रखा है, इसलिए मैं यहाँ पे ओनली कंसीलर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं एकदम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको बहुत ही अच्छी तरह से ब्लेंड कर लूँगी। और यहाँ पे एक लाइट सा बेस मिलता है आपको, एकदम हल्का बेस, कोई बहुत ज़्यादा लेयर अप नहीं होता है, बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही अच्छा लगता है ये। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो आपको तो ये ज़रूरी नहीं होता है कि हमेशा फाउंडेशन यूज़ करें, आप कंसीलर लेके उसको हल्का सा अप्लाई करके उसके बाद आप सेट करके देन चले भी जा सकते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने फेस को सेट नहीं करूँगी, मैं सबसे पहले यहाँ पे ब्लश अप्लाई करूँगी। तो यहाँ ब्लश अप्लाई करने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ क्लेमी का पैलेट, और जिसमें होता है ब्लश, कांटो और हाइलाइटर, आपको तीनों सेट मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ब्लश अप्लाई कर ले रही, देन उसके बाद मैं अपने फेस को कांटो कर लूँगी हल्का सा। यहाँ पे जो मेरी वीडियोस देखते हैं उनको तो पसंद ही है मुझे ब्लश अप्लाई करना कितना पसंद है। तो यहाँ पे मैं ब्लश अप्लाई कर ली हूँ भर भर के। वैसे ये बहुत ज़्यादा दिख रहा है अभी, लेकिन बाद में जब मैं सेट करूँगी ना compact से तो ये बिल्कुल नेचुरल सा हो जाएगा, बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा। ओके, सो नेक्स्ट हम सेम पैलेट से मैं यहाँ पे कंटूर भी कर लूँगी। तो यहाँ पे मैं हल्का सा कंटूर कर लूँगी और थोड़ा सा मैं अपनी नोज़ को भी कर लूँगी और थोड़ा सा जॉ लाइन को भी कर लूँगी। बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि ये Raksha Bandhan makeup look है और हमें बहुत ज़्यादा मेकअप नहीं मतलब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा मेकअप अप्लाई नहीं करना चाहिए। अगर आप जैसा मतलब आपको जैसा पसंद हो, आप बहुत ज़्यादा मेकअप करने चाहते हो तो आप बहुत ज़्यादा ज़्यादा अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट हम यहाँ पे आते हैं अपने फेस को सेट करने की तरफ। तो फेस को सेट करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ faces canda का compact और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं अपने अच्छे से अपने फेस को सेट कर लूँगी। ओके सो फेस को सेट करने के बाद मैं यहाँ पे अपने आईब्रो की तरफ आती हूँ। तो आईब्रो के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ swiss beauty का brow powder. और सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने आईब्रो को कोम कर लूँगी। Then यहाँ पे मैं बहुत ही नेचुरल सा फीलिंग लूँगी, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं, जो कि गैप्स हैं बस उनको फील फील किया है। एक जो मेरा शेप है नेचुरल सा बस वही किया है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं किया। मैं यहाँ पे आई मेकअप नहीं करने वाली थी, लेकिन हाइलाइटर देखा तो मैंने सोचा चलो इसको अप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ओके तो आपको हाइलाइटर कोई सा भी हाइलाइटर लेना है और आपको अपने लिड्स पे अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद ब्लेंड नहीं करना है, लाइटली प्रेस करना है, उसके बाद हल्का सा ब्लेंड करना है। यहाँ पे कोई क्रीज नहीं करी हूँ मैं, बिल्कुल नेचुरल सा रखी हूँ। यहाँ पे न्यूड आई मेकअप रखी हूँ मैं। तो ये होने के बाद मैं सेम हाइलाइटर को लेके अपने ब्रिज ऑफ द नोज़ पे, क्यूपिड्स पे, एप्पल ऑफ द चिक्स पे अप्लाई कर लूँगी और थोड़ा सा फोरहेड पे भी अप्लाई कर लूँगी। इस लुक में इस लुक में मैं कोई आई मेकअप करने नहीं वाली थी, लेकिन फिर भी आंखों पे थोड़ा सा टचअप दे ही दिया। तो अगर आप चाहें तो आप हैवी आई मेकअप कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे रक्षाबंधन है, कोई बड़ा सा ओकेज़न नहीं है, बहुत सिंपल सा है। वैसे इसी लुक में आप हैवी आई मेकअप भी कर सकते हो, वो भी बहुत प्रिटी लगने वाला है इस लुक के साथ। तो चलिए नेक्स्ट हम आते हैं मस्कारा की तरफ। मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ पर्पल का मस्कारा। अपने लेसेस को बहुत अच्छे से कोट कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई फॉल्स लेसेस अप्लाई नहीं करने वाली हूँ और ना ही मैं यहाँ पे आईलाइनर लगाने वाली हूँ। आइज़ को मैं एकदम सिंपल सा रखी हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पे फॉल्स लेसेस और आईलाइनर अप्लाई कर सकते हो, लेकिन मुझे इस लुक को बहुत ही सिंपल सा रखना है। तो काजल के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है वाइट काजल, क्योंकि मेरी आंखें थोड़ी छोटी हैं और मेरे को अगर आपकी भी आंखें छोटी हैं तो आपको आपकी आंखें विक दिखानी है, बड़ी दिखानी है, तो आप वाइट काजल अप्लाई कर लें। Then मैं यहाँ पे वाइट काजल अप्लाई करने के बाद एक ब्राउन कलर का शेड लेके अपने लोअर लैश लाइन पे स्मच कर दिया है, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा स्मच किया है। Then next हम आते हैं अपने फेस को सेट करने की तरफ। तो फेस को सेट करने के लिए मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ faces canda का सेटिंग स्प्रे, और मैं यहाँ पे डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर रही हूँ, मैं ब्यूटी ब्लेंडर में उसको स्प्रे करके उसके बाद में अपने फेस को सेट कर लूँगी ताकि बहुत ही अच्छे से लॉक हो जाए मेरा मेकअप। ओके सो नेक्स्ट हम आते हैं सबसे मेन पार्ट मेरा लिपस्टिक है, क्योंकि मैं यहाँ पे सबसे ज़्यादा फोकस अपने लिप्स पे ही करी हूँ। तो यहाँ पे मैं लिपस्टिक के लिए ली हूँ सी सेवन का ये वाइन कलर का लिपस्टिक, जो कि मेरे को बहुत ही अच्छा लगता है। आप चाहें तो अपने हिसाब से लिपस्टिक का शेड चेंज कर सकते हैं, आपको जो पसंद हो आप वो अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको न्यूड लिप्स पसंद है तो आप आई मेकअप थोड़ा सा कर लेना, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।
ओके सो ये रहा मेरा फाइनल लुक। तो कैसा लगा आपको मेरा ये लुक कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे बहुत ही सिंपल और ब्यूटीफुल मेकअप लुक हुआ है और इस लुक को कंप्लीट करने के लिए मैं ये छोटी सी बिंदी और ये झुमका अप्लाई करी हूँ और अपने हेयर्स को कर्ल कर ली हूँ। वैसे लुक चेंज करने के लिए आप अपने हेयर स्टाइल या कर्ल्स जो भी करोगे ना, आपका लुक बिल्कुल ही चेंज हो जाता है। वैसे मैं काफ़ी खुश थी इस लुक को क्रिएट करके और मैं बहुत ज़्यादा सुंदर भी दिख रही थी, इसलिए और भी ज़्यादा खुशी हो रही थी। आप इस लुक को रिक्रिएट कर रहे हो raksha bandhan के दिन तो मुझे कमेंट सेक्शन में आके कमेंट ज़रूर करना और कैसा लगा आपको ये भी आप अपना ओपिनियन शेयर ज़रूर करना। तो आपने देखा एक कंसीलर से मैंने कितना सुंदर मेकअप लुक किया है, तो आप भी कर सकते हो। ओके सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay safe, bye.